कि कुछ नहीं तरफ से थी माताजी कभी आवाज आ गई है तो शेतर जैसे प्रग्या माताजी ने जवाब दिया शरी को इस बॉड़ी को शेतर कहा गया है जो कितने ततों से बना है पांच ततों से बना है प्रभु जी पांच तत पांच इसे हम ग्रॉस तत पते हैं और को उपर यह महाबूत पांच है अग्याने अंदरिया पांच है कर्में अंदरिया पांच है तो दस हो गई मतली प्रभु जी पांच तत ततों मतला पंच भूत और पिर कर्में अंदरिया ग्याने अंदरिया मन बुती एहंकाश और तीनो गुड़्ड जी टोटल मेंके कितना हो गया अंदरा प्रूटल मेंके हो गये चौबिस शरीर जो है शरीर चौबिस ततों से बना है आपका हमारा हम सब आपका टुंटीफोर एलिमेंट्स लगे हैं सब्सक्व बनाने में इसमें पांच आपने बताया ज्यान अंदरियां होगें। आख नाख काण मॉं औरुचत ये ऐसी इंदरियां मैं पांच कजानदेती एक ऐसी पांच काणम इंद्रियां है όаб Tigers में हमारे वानि यहाद और अपने निदरी सितांटël होते हैं इसी प्रकार से पांच क्या हो गए पांच माबूत पांच क्या निंद्रियां पांच विशे विशे हो गए हमारे आपका कामें देखना ऑब्जेक्ट कामें सुनना तो वाणी और सुनने साउंड धनी यह पांच करके विशे हो गए इसके बाद हमारे जो मन बुद्धी हैंकार तीन इसमें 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 पांच एलिमेंट प्रित्विय लगनी वाई वाकाश पांच ही हमारे इसमें वर्किंग सेंसे जो कर्म इंद्रियां हो गई और पांच हो गए सेंस अबजेक्त हो गए हांजी वीस हो गया बीस के बाद आपके तीन क्यों मन बुद्धी एहंकार तीस एक पुद्धी एर्थ गितलिजन्स एहंकार यानि कि पॉल्स ही को जिसे कहा गया है मन भी एक प्रकार का तत्व है जिस अपका अलग लग है और फिर 24 वा हो गया थीनों गुणों किस गुण में हम लोग है इन गुणों के समावेश इन पूरे समावेश को 24 तत्वों का समावेश बोड़ा गया और इसके अंदर इस 24 तत्तो वाले किले में हम बंद हैं सभी तो यह हो गया शेत्रग्य अब शेत्रग्य कौन है यह हमारे करम शेत्रग्य है तारी शेत्रग्य है हमारा सोल प्रभू सोल शेत्रग्य है और दूसरा शेत्रग्य कौन है परमात्मा प्रभूजी परमात्मा, शेत्र के किसे का गया है, जैसे कि किसान होता है, उपने खेत के बारे में जानता है, किसान का शेत्र हो गया, खेत, और किसान हो गया, शेत्र गया है, तो उस खेत का मालिक, जो खेत के बारे में जानता है, उसी प्रकार से ये शरीर 24 तत्तों से बना हुआ एक किला है इस किले को जानने वाला कहा गया शेत्रग्य जो इस किले का पूरा इन एन आउट जानता है कहां से क्या इसके चल रहा है तो दो मालिक हैं इसके एक तो हो गई परमात्मा और एक हो गई जीवात्मा ये दो मालिक हैं इस किले के इन्हें शेत्रग्य बोला गया ये भगवान अभी तक शेत्र शेत्र के बारें बताया हमने इसको जानना बहुत ज़रूरी है और ज्यान भगवान बता चुके हैं आठ से लेके बारवा अध्याश लोग जो था उसम भगवान ने ज्यान के बारें बताया कि ज्यान किसे कहा गया है तो वो भी असल में हम सब को जानना बहुत ज़रूरी है क्योकि जब तक हम उस ध्यान ए रुपी फ्यान रूपी ऑ लूंअक दो फिर समय कुए नहीं करें तक हमें हम अज्ञानता में रहेंगे जो काम करेंगे वो ज्ञानता में रहें होगा उमारा काम तो ज्ञान क्या क्या है ये बहुआं पर LAUGHTER की ये बईस तत्व जो हैं ये ज्ञान को सूचाथमिनम्रत्प दंभऑंतत्प अहिंसा सहश्व०्ध सरलता, प्रामानिक गुरू के पास जाना, पवित्रता, स्थिरता, आत्मसेयमत, जितने भी 20 कुण हैं, ये ग्यान के सूजक है, अगर इस सब हम, इनको फॉलो पर रहे हैं अगर, आपने जीवन में इनको आता हुआ देख रहे हैं, हुमिलिटी, इनि विनम्रतलान, आरी है हम महींता, यानि कि घमण, किसी प्रकार का दंब नहीं है हमें, और किसी प्रकार का घमण नहीं है, अहिंसा की भावना है, सहनशीलता है, सहरशनुता, सरलता है, गुरू की शरणाती रहने की इच्छा है, तो ये ग्यान के सूचक हैं, और फिर भगवान ने तेरे हम पढ़ च वाला क्या जानने से हमें हमें सरोच सुद्धी प्राप्थ हो जाएगी यह भगवान ने तेरवें श्लोक से बढ़ना शुरू किया हमें गे के विशें बतलाओंगा इस तुम नित्य ब्रह्म का स्वादन कर सकोगे यह ब्रह्म यह आत्मा जो अनादी है और जो मेरा धीन है इ भौतिक जगत के कारकारण के परेश् fellows थे उनके हाथ पामांके सिर्व मू तदा नेक कान सरवत रहें इस प्रकार परमात्मा सभी वस्तों में प्राप्थ होकर अवस्तित। तो गे क्या है जानने योग की क्या है ऌर आत्मा का विशे इसे गे कहा गया है आत्मा क्या है कैसे बनी है किस परकार कारे करती है अब परमात्मा कौन है कैसे कारे करते हैं इसको जो जान लेगा समझ लेगा उसने समझे सब कुछ जान लिया समझ लिया यह हो गया गे के विशे में जानना तो यहां तक हम भगवान बता रहे हैं अब परमात्मा के विशे में पहले बताना शुरू किया परमात्मा के भी जो उनका निराकार ब्रह्म सुरूप है उसको जानना अब लेकिन उसको जान लिया तो उसका मत्रही नहीं कि आपने परमात्मा को जान लिया जिस प्रकार से श्रीला प्रहुपा समझाते हैं सूर्य का प्रकाश है सूर्य का प्रकाश को अगर आ है तो प्रकाष का कमरें में प्रवेश करना सूर्य प्रकाष का अनीस तर बहुत है कि प्रकाष सूरे प्रकाष तो ठंडा होता है ज्याद गर्म नहीं होता लेकिन सूरे ग्लोब जो है पूरा सन क्लानिट वो तो बहुत गरम है तो इसलिए परमात्मा के विशे में जानना एक माइन्यूट नॉलिज है जो भगवान के विशे में पूर्ण पताती है कुछ हद तक लेकिन संपूर्ण ग्यान नहीं देगी संपूर्ण ग्यान अगर आपको प्राप्त करना है तो सोर्स को पकड़ना पड़ेगा जैसे किसी भी चीज़ का पूर्ण ग्यान अगर लेना है तो उसके सोर्स अगर हमें पता है तो हमें पूर्ण ग्यान पता है फिर उसके बारे में उसी प्रकार से जब भगवान के विशह में समझेंगे तो उनके बारे में समझे पूर निकाना में प्राप्त हो जाएगा तो आज एक श्लोक हम ले पाएंगे क्योंकि समय थोड़ा सा उपर हो गया है और आप सभी को पावली पूजिन के लिए भी निकलना होगा तो वोई भगवान गे के विशह में बता रहे है अब मैं गे के विशह में बतलाओंगा जिस आंका तुम नित्य ब्रह्म का साधन कर सकोगे ये ब्रह्म या आत्मा जो अनादी है मेरे अधीन है इस बहुतिक जगत के कारे कारण में के परिस्तित अब देखें यहां भगवान गे के विशह में बता रहे है कुछ लोग ब्रह्म प्रकाश को ही सब कुछ माल लेते है कि हमें ब्रह्म प्रकाश बस यही इसी के अंदर समावित हो जाना है एक दिन हम इसी के अंदर समा जाएंगे लेकिन यहां भगवान क्या कह रहे है वो ब्रह्म पकाश क्या है वो ब्रह्म या आत्मा जो अनाधी है मेरे अधीन है मेरे अधीन मतलब भगवान स्वयम कह रहे हैं कि मैं उससे भी उपर हूँ और इस भौतिक जगतिक कारकारण के परिस्थित है उनके हाथ पाउं आखे सिर् सबस्तित में अबस्तित है इस पर मात्म बता रहे हैं आगे की सर्वेंद्रिय गुणाभा समसर्वेंद्रिय विवर सकत्व सर्वब्रच्छईवा तो यह प्यों है निर्गुणा मुझक्रूना गुणा भूब्रूपत पश्ष कुरूब परमात्मा समस्त इंद्रियों के मूल सुरोत हैं फिर भी वे इंद्रियों सेर रहित हैं वे समस्त जीवों के पालन करता होकर भी आना सकते हैं वे प्रकति के गुणों के परे हैं फिर भी वे प्रकति भौतिक प्रकति के समस्त गुणों के स्वामी हैं स्वामी कौन है परमात्मा लेकिन फिर भी वो गुणों से ग्रसित नहीं होते यह कहें कि परमात्मा सतोगुणी है कि कहना मुरुकता होगी परमात्मा कोई गुण नहीं बांदे सकता परमेश्वर समस जीवों के समस इंद्रियों के स्रोत हैं फिर भी जीवों की तरह उनके बहुत इक इंद्रियां नहीं होती वास्ता में जीवों में अध्यात्मी इंद्रियां होती हैं लेकिन बद्ध जीवन में वे बहुत इक तत्वों से अच्छादित रहती हैं अतेव इं परमिश्वर की इंदरियां इस पर आचादित नहीं रहती उनकी इंदरियां दिव्वे होती हैं ते निर्गुण कहलाती हैं उस लोग निर्गुण को निराकार समझ लेते हैं निराकार नहीं है निर्गुण अर्था जो गुणों में ना बांदा जा सके जो तीन गुणों से कि उनकी इंद्रियां हमारी इंद्रियों जैसी नहीं होती यद्दिपीवे हमारे समस्त इंद्रिय कारियों के सुरोथ हैं लेकिन उनकी इंद्रियां दिव्वे होती हैं जो कलमश रहित होती है इसकी बड़ी सुंदर व्याख्या श्रुता शरुपनिशद में तीसरे अध्या जाता है उसे वे अपने हाथों से घ्रन करते हैं बद जीव तता परमात्मा में यही अंतर है उनके भॐतिक नेत्र नहीं होते फिर भी उनके नेत्र होते हैं अन्यता वे कैसे देख सकते वे सब कुछ देखते हैं वे जीवों के रिदे में वास करते हैं और वे जानते हैं कि भूत काल में हमने क्या किया और अब क्या कर रहे हैं और भविश्य में क्या होने वाला है इसकी पुष्टी भगवत गीता में हुई है वे सब कुछ जानते हैं किन्तु उन्हें कोई नहीं जानता कहा जाता है कि परमेश्वर के हमारे जैसे पाव नहीं है लेकिन वे आकाश में विचरण कर सकते हैं क्योंकि उनके अध्यात्मिक पाव होते हैं दूसरे शब्दों में भगवा निराकार नहीं है पश्टेया भगवद गीता नौन लेखाया है भगवा निराकार नहीं है उनके अपने नेत्र पाव हाथ सभी कुछ होते हैं और चूंकि हम सभी परमेश्वर के अंच हैं अतेव हमारे पास भी ये सारी वस्तुएं होती है लेकिन उनके हाथ पाव नेत्र तान्ने इंद्रियां प्रकती द्वारा खलमश्गरस्ट नहीं होती यही अंतर है हमारी इंद्रियां खलमश्गरस्ट हो चुगी है कोई रजगुणी सोच रहा है कोई तमोगुणी भाव में सोच रहा है कोई सचोगुणी भाव में सोच रहा है तो हमारी इंद्रियां उस प्रकाड से थे हैं जैसे कमरे में एक ख्ठी की लगी है और उस ख्डीकी से ही रौश्णी आती है लेकिन उस ख्डीकी पर हमने कोई कलर पेपर लगा दिया है तब जिस कलर का वेपर है उसी कलर की रोशनी अंदर आएगी बाकी सारी रोशनी के जो सोर्स हैं वो अंदर नहीं आएंगे और दूसरे कलर अंदर नहीं आएंगे इसी प्रकार से हमने जिस प्रकार का राग दोश का चश्मा पहना हुआ है राग दोश और चश्मा मतलब जिस प्रकार के हमारे मन के विचार हैं, जैसे हमारे गुण हैं, उसी प्रकार से हमें दुनिया दिखाई देगी, अगर हम छलक अप्टी सुभाव के हैं, तो हर कोई हमें छलक अप्टी दिखाई देगा, हमें देखेगा, यह भी चला गई, यह भी हमें लूट लेगा, यह भी हमे कहीं का नी छोड़ेगा जैसा सोच-सोच के हम लोग हर जीव के प्रती इर्शा भाव रखते हैं अगर हमारा धन के प्रती बहुत लोग है तो हर कोई हमें धन लोगी दिखाई देगा और उसी प्रकार से हम भगवान को भी देखेंगे अरे बड़ा चड़ावा चड़ता है भगवान को मंदर में ए लोग बोलते हैं न भगवान को बड़ा चड़ावा चड़ता है सोने में भगवान को लात के रखा हुआ इतना सोना है उस मंदर में इर्शा होती है क्योंकि वैसे ही रागदुष का चश्मा हमने पहना हुआ है तो हमें इर्शा होगी होगी जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी तो इस प्रकार से हमारी इंद्रियां कलमश्ग्रस हो सकती है गुणों के अधार पर लेकिन इश्वर की इंद्रियां कलमश्ग्रस नहीं आती इसलिए इश्वर सुहर्द सर्वभूता नाम भगवान कहते है गुणत गीता में मैं सभी का सुहर्द सुहर्द मतलब हितैशी मित्र हूँ चाए कोई मेरी भक्ती कर रहा हो चाए ना कर रहा हो चाए कोई मनुषरीर में हो चाए पशुषरीर में हो किसी भी यूनी में कोई ना हो सुहर्द सर्वभूता नाम भगवान रहा है मैं सभी का सुहर्द सर्वद मित्र हूँ यहीं अंतर आ गया देखिए परमात्मा की इंद्रियां कैसी है इसलिए वो तीनों गुणों से बंदी नहीं है, इसलिए उनको निर्गुण कहा जाता है, भगवत गीता से भी पुष्टी होती है कि जब भगवान प्रकट होते हैं, तो वे अपनी अंतरंगा शक्ती से या था रूप में प्रकट होते हैं, वे भहत एक शक्ती द्वारा घ्रस नहीं होतें, कि वे बहुत एक शक्ती के स्वामी हैं, जिब भगवान प्रकट भी होंगे तो इस प्रकार प्रकट नहीं होतें, जैसे आम तरूरों बाकी हम सभी जी पैदा होते हैं, माताई गर्म में नहों महीने रहें कि फिर Chief के ले में प्रकट होते हैं, जब मत्रा सब्सक्रावना को लेकर वो माता देविकी के कर्म में इस्तापित हो गए और फिर वहीं से चत्रभुष नारायंड रूप में प्रगट हुए तब दौनों माता पिता ने प्रात्मा करी प्रभू कंस वैसे ही पीछे पड़ा हुआ है आपके चत्रभुष देखकर प्रगट हो ने यह समझ जाएगा कि आप जुष्वरो और आपके नुक्सान पोचने का प्रयास करेगा अ कि कया कर सकता था कुछ नी लेकिन माता पिता का बही है अनंत कोटी ब्रह्मार्ण के नायक प्रकट हो रहे हैं तीनों लोकों के स्वामी प्रकट हो रहे हैं कहां प्रकट हो रहे हैं जेल में और किनकें प्रकट हो रहे हैं वसुदेव जानकी किया जोकी राजा के पुत्र है लेकिन इतना घोर दुख कश्ट की छह संतान मार दी गई सामने आखों के जेल में बेडियां पड़ी हैं और उन बेडियों से बंदे बंदे अनंत कोटी ब्रह्मान के नायक प्रकट हो रहे हैं इससे बड़ा दुख किसी को मिला है क्या जीवन में आप खुद अपने जीवन आनेलीसिस करिए जेल में पैदा हो रहे हैं बहगवान जेल माता पिता बेड़ियां पड़ियां माता पिता के सामने संतान को मार दिया गया कुछ नहीं कर पाए इतने दुख कश्ट में होके भी प्रसन हैं चित्हें बहगवान की शननागती है क्या हमारी कष्ट इनसे बड़े हो गए इतने कष्ट तो मैं नहीं समझता किसी जीव ने देखे होंगे इतने कष्ट देव की वसुदेव जी ने देखे और उतने कष्ट स्वयम भगवान प्रकट हो रहे हैं कोई वार आम इंसान प्रकट नहीं हो रहा है नहीं आतन प्रकवान हो रहे हैं तो इतने कष्ट से भरे युनके जीवन तो अपने कष्ट तो कुछ भी नहीं है अपने कश्टों से हम घुबरा जाते हैं इतने बड़े कश्टों को लेकर grवान और क्यों प्रकट हो राओप्र कर बता रहे हैं अब मैं आगया हूँ, सब कश्टों को दूर कर दूँगा भगवान कह रहे हैं, वडनेंड कर रहे हैं लिसाब अपने हिदे से तुरंत ऐसे चूमंतर गाया हो जाते हैं जैसे जी कभी थे ही ना ऐसे उचार थे नहीं ऐसे ऐसे मैसूश होता है तो यही हमें समया कि भगवान जो हैं वो मनुष्यों से परे हैं उनकी इंद्रियां अलग हैं भगवान प्रकट होते हैं तो भगवान जो प्रकट होते हैं अपनी अंतरंगा शक्ति और भगवान हमारी तरह प्रकट नहीं होते हैं वो अपनी इच्छा से प्रकट होते हैं वे सरवादिक बुद्धिमान तता ज्यान से पूर्ण हैं यह भगवान के कुछ लक्षन हैं वे समस्ति जीवों के पालक हैं और सारी गतिविदी के साक्षी हैं जहां तक वैदिक सायति स्वे समझा जा सकता है परमेश्वर सदेव दिव्व है यह दिव्वी हमें उनके हाथ पाउं सरमुख नहीं दिखते लेकिन वे होते हैं और जब हम दिव्य पत्व तक उपर उड़ जाते हैं तो हमें भगवान के सुरूप के दर्शन होते हैं इन्हीं आकों से भगवान के दर्शन नहीं होते भगवेतर कह रही है आपर कोई इसमें दोराएं नहीं है इसी जनम में इसी शरीर में भगवान के दर्शन कर सकता है जीव अगर वो नियमित रूप से प्रयास कर रहा है कलमशगरस इंद्रियों के कारण हम उनके सुरूप को नहीं देख सकते यही कारण है कि हम उनको नहीं देख पा रहे कि हमारी हिंद्रियों कलमशगरस थे हैं हमें भगवान पर विश्वास ही नहीं है हमें संसारिक लोगों पर विश्वास है medical policies पर विश्वास है इस सब चीजों पर विश्वास है लेकिन पाप कट रहे हैं उनके सुख है उसके बाद तुरंत उनके बाद उनके उनके जीवन में जैसे की होता ना कि केस चलता है जब तो रैपिड केस कईवा चलता है भक्तों का अरे एतने जन्मों के पाप लेकि सिर्फे घूम रहा है थोड़ा थोड़ा दुख मिले कि एकदम से सारे दुख खतम करके फटा पट इसको छुटकारा देलाएं दुखों से ये स्थिती होती है भक्तों की जीवन में देखे कि भक्तों के बड़ बड़ी बिमारियां लेके घूमते हैं भक्त कई वार हो जाती हैं उनका रैपिड केस चल रहा है तुरंत सारे दुरगतियों का निप्टारा किया जा रहा है उनकी वैशना मुखारविन से निकली बाते हैं हमारे हिदे की बाते नहीं कश्ट आ रहे हैं आपके कश्ट इसलिए आ रहे हैं कि जो कर्म हम करके बैठे हुआ हैं उन कर्मों को दो ऑप्षन है या तो धीरे-धीरे करके उतारा जाए तो थोड़े-थोड़े कश्ट आएंगे लेकिन कई जनम लग जाएंगे नहीं तो एक बार में तुरंत छुटका प्राव मिल गया आज इसे किसी स्तिती में भक्त को हदुत साइथ होने के वशक्ता नहीं है भगवान का बच्चे हैं हम सब जिसके मालिक स्वयम कृष्ण है अनत कोटी ब्रह्मान के नायक है हमें किस बात का डर है इसे भक्त लोग बंडन करते हैं तो हमें बंड़ी भक्ती निर्वशषवादी भगवाण को नहीं समझ सकते हैं क्योंकि वह भॵतिक द्रिश्टी से प्रभावित होते हैं हमारी आख्यों नियुक्त, निर्वशष बात निर्थव का कि अध्यात्मिक उनके अध्यात्मिक अध्यान रखना है और आप सभी से प्रातना है कि पूर्ण रूपेंड भगवान की शरण में रहें हर सिती में कभी भी अपने को हतोच साहित ना करें एक बात भक्ती मिलना ही सबसे बड़ी बात है हरी नाम जब करने बहुत बड़ी बात है अगर एक वाप अपने शुरू कर दिया है तो फिर किसी का डर नहीं चिंता नहीं पिर तो जीवन में परशानी आएंगी लेकिन परशानी निकल भी जाएंगी और समझे कि हमारे कई ऐसे जीवन कष्ट होंगे चुप सुख में रहे और आप आपकी भक्ती आगे बगान के बाद बढ़ती रहे क्रे क्रिश्ण कोई प्रश्ण किसी का हो तो पूछ सकते हैं अगर प्रश्ण नहीं तो कथा को में विराम देते हैं और आप सभी प्रयास करिए कि हम अपने मन रूपी हिर्दे रूपी आयोध्या में भगवान राम को आज के शुब दिन पर निवासित कर सकें बुला सकें और फिर कभी भी इस मंत्रा रूपी मन के बहकावे में ना आए कि इनको निकाल दें भगवान को जैसे या क्योंकि सिती फिर के कई जैसी ही हो जाएगी कि इस प्रकार जैसे के कई माता ने सोचा ये सुख मिलेगा वो सुख मिलेगा लेकिन मिला क्या भरत महराजी की भठकार मिली और भरत महराजी से ही इनके सुख सोज़ा था उनी से दूर हो गए उसी प्रकार भगवान अगर हमारे हैदे से दूर हो गए तो सुख कहीं भी नहीं है फिर जो कल्ब नाम करते हैं सुख मिलेगा भगवान से दूर रहकर वो कल्ब नहीं है अरे क्रिश्णा अरे क्रिश्णा